नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel army and Sarkari Tayari में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि SSC MTS की जो यहाँ पर भर्ती आई है इसमें कितने बच्चे यहाँ पर पास किए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो बातें निकल के आ रही है इसमें बोला जा रहा है कि एक लाख बच्चों को यहाँ पर पास करना है। कैसे होगा, क्या कैलकुलेशन बैठेगा और कितने बच्चे यहाँ पर पास होंगे, कितना यहाँ पर जो है आपका कट ऑफ जाता है, कितने पासिंग नंबर है, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँ। उससे पहले जितने भी यहाँ पर हमारे आ, कह सकते हैं जो सब्सक्राइबर्स नहीं बने, अभी आप फिलहाल हमारे साथ जुड़ जाइए ताकि आपको आने वाले समय में मैं वो यहाँ पर जितनी भी इंफॉर्मेशन है, चाहे एसएससी जीडी हो, गवर्नमेंट जॉब हो या फिर जितनी भी यहाँ पर नोटिस हो, वो आपको मिलते रहे। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी जरूर से दबा लीजिएगा। चलिए हम न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं, सब कुछ जानते हैं विस्तार से। तो जैसा कि आपको पता है कि इस बार जो यहाँ पर वैकेंसी निकल के आई है SSC MTS की, वो दस हज़ार आठ सौ अस्सी यानी कि लगभग दस हज़ार मान के चलते हैं कि यहाँ पर वैकेंसी निकल के आई है। दस नहीं बल्कि ग्यारह हज़ार मान के चलते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि SSC MTS या फिर एसएससी की जो वैकेंसी होती है उसमें जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है उसमें लगभग देखा जाता है कि आठ, दस या बारह परसेंट जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर पास किया जाता है, यानी कि आठ, दस, बारह गुना बच्चों को पास किया जाता है। अगर हम यहाँ पर पिछले साल की तुलना करें तो अगर ग्यारह हज़ार वैकेंसी और दस कह सकते हैं दस गुना से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर लगभग एक लाख दस हज़ार बच्चे जो है यहाँ पर एग्जामिनेशन में पास होते हुए दिख रहे हैं। यानी कि इस बार की जो वैकेंसी है SSC MTS में, इस बार जो एग्जामिनेशन होगा ऑनलाइन एग्ज़ाम, पहला जो टीयर का एग्ज़ाम होगा उसमें एक लाख दस हज़ार बच्चे लगभग पास होंगे। और इसके अलावे मैं आपको बता दूं कि ये जो बच्चे पास होंगे इनका फाइनल सिलेक्शन नहीं होने वाला, ये जो है सिर्फ अगले स्टेज के लिए जाएंगे, यानी जो दूसरा एग्ज़ाम है उसके लिए। पहले एग्ज़ाम में इतने बच्चे यहाँ पर पास हो सकते हैं एज़ पर एसएससी रूल्स। और यहाँ पर मैं बता दूँ ये भी बात, यहाँ पर मैं बात करूँ जो पासिंग नंबर है कितना होगा, अगर आप यहाँ पर पहला टीयर का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो देखिए अनरिजर्व जनरल कैटेगरी अगर तीस परसेंट नंबर टोटल का लेके आएंगे तो आप मिनिमम क्वालिफाइंग यानी पासिंग परसेंटेज में आ जाएंगे। ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस परसेंट और अदर कैटेगरी के लिए बीस परसेंट यहाँ पर जो है पासिंग क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया। ये क्वालिफाइंग मार्क्स वेरी करता है, लेकिन ये ऑल इंडिया फिक्स हो जाता है आपके लिए। लेकिन जो यहाँ पर कह सकते हैं कट ऑफ है वो अलग-अलग राज्य का वेरी करेगा और आपका फाइनल सिलेक्शन आपके राज्य के कट ऑफ के अनुसार होगा, ना कि इस क्वालिफाइंग के अनुसार। लेकिन ये मिनिमम क्वालिफाइंग का मतलब ये होता है कि कुछ ऐसे राज्य होते हैं जहाँ पर इतना नंबर लाएंगे अगर आप, तो आपका सिलेक्शन निश्चित है, आपको सिलेक्शन कर लिया जाता है। तो ये सारी जानकारी थी, और भी कोई अपडेट आएगी मैं चैनल पर प्रोवाइड करूँगा। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय भारत।